पाठ दस, उपयोगी पशु। मैडम, बच्चों, आज हम उपयोगी पशुओं के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। पूर्वा, मैडम, उपयोगी पशु किन्हें कहते हैं? मैडम, उपयोगी पशु वे होते हैं जो हमारी किसी न किसी काम में सहायता करते हैं। संध्या, मैडम, उपयोगी पशु कौन कौन से हैं? मैडम, गाय, भैंस, घोड़ा, गधा, ऊँट, कुत्ता, बिल्ली आदि उपयोगी पशु हैं। वेदांत, मैडम, गाय किस प्रकार एक उपयोगी पशु है? मैडम, गाय हमें दूध देती है, अतः यह एक उपयोगी पशु है। अच्छा बताओ, हमें गाय के अतिरिक्त और कौन कौन से पशु दूध देते हैं? भुवन, मैडम, भैंस, बकरी और ऊँटनी भी हमें दूध देती हैं। मैडम, शाबाश भुवन। भैंस, गाय, बकरी का दूध तो बहुत से लोग पीते हैं, लेकिन ऊँटनी का दूध रेगिस्तान में रहने वाले लोग ही पीते हैं। साक्षी, मैडम, घोड़ा किस प्रकार एक उपयोगी पशु है? मैडम, घोड़ा सवारी के काम आता है, इसका उपयोग तांगे को खींचने में किया जाता है। अब बताओ सवारी के लिए और कौन कौन से पशु काम आते हैं? नव्या, मैडम, सवारी के लिए बैल, ऊँट और हाथी भी काम आते हैं। मैडम, बिल्कुल ठीक। तुम्हें पता है बैल हमारे खेतों में हल चलाने के काम भी आता है और ऊँट को रेगिस्तान का जहाज़ कहा जाता है। सौम्या, मैडम, ऊँट को रेगिस्तान का जहाज़ क्यों कहते हैं? मैडम, ऊँट के पैर गद्दीदार होते हैं जो रेतीली ज़मीन में नहीं धंसते हैं। इतना ही नहीं, ऊँट कई हफ्तों तक बिना पानी पिए रह सकता है, इसलिए इसे रेगिस्तान का जहाज़ कहते हैं। गुरप्रीत, मैडम, कुत्ता और बिल्ली किस प्रकार उपयोगी पशु हैं? मैडम, कुत्ता हमारे घर की रखवाली करता है और बिल्ली घर से चूहों को भगाती है, अतः ये दोनों हमारे लिए उपयोगी पशु हैं। शुभ, मैडम, हमें पशुओं की देखभाल कैसे करनी चाहिए? मैडम, पशुओं को शुद्ध भोजन और जल देना चाहिए, उनका रहने का स्थान साफ़ रखना चाहिए, समय समय पर उन्हें पशु चिकित्सक को दिखाते रहना चाहिए, उन्हें कभी मारना और सताना नहीं चाहिए, उनसे सदैव मित्रता का व्यवहार करना चाहिए।